चैनल को सब्सक्राइब करें, बेल आइकन को प्रेस करें, सबसे पहले वीडियो देखने के लिए Hello Everyone, आज मैं आपको बताने वाला हूँ क्या हमको 5G radiation से करण लगता है या नहीं लगता है इस चीज़ को explain करने से पहले मैं आपको बता हूँगा कि 5G radiation होता किस चीज़ का बना हुआ है एक्चल में 5G radiation जो होता है, इलेक्टो मैनेक्टिव वेप्स का बना हुआ होता है रमा DPX कामा जिसके बारे में है हम डिसकस नहीं करने वाले अब मैं आपको सिक्के के दूसरे पहलु की तरफ लेकर करके चलता हूँ इलेक्टो स्टेटिक चार्ज, क्या होता है इलेक्टो स्टेटिक चार्ज इन 1785 गिलवर्ट ने हमको बताया कि अगर हम अंबर नाम की सबस्टेंस को अंबर एक्च्वल में एक स्टोन होता है, उस सबस्टेंस को बिल्ली की खाल पर रफ किया जाता है तो स्टोन के अंदर हलके हलके पदा जैसे बूसा होता है, काकस के टुकडे होते हैं उनको अट्रैक्ट करने का गोड़ आ जाता है, क्यों कि जब इस अंबर को रफ किया जाएगा बिल्ली की खाल पर तो अंबर के इलेक्ट्रोंस निकलके बिल्ली की खाल में चले जाएंगे जिससे बिली की खाल पर positive बिजली मतलब चार्ज आ जाएगा ब़लकी negative चार्ज आ जाएगा क्योंकि elektron इसके पास जादा हो गए जब भी इस टोन पर positive चार्ज आ जाएगा क्योंकि इस पर shortest उनकी कमी हो गई अगर हम काच की ट्यूब को रेशन के कपड़े पर रगड़ दें तो ये भी क्या है? इलेक्टोस्टेटिक चार्ज और अगर हम इसके अलावा किसी भी सबस्टेंज लाइक गुबारे को बालों पर रगड़ती हैं तो वहां भी क्या बनेगा आपका? इलेक्टोस्टेटिक चार्ज पहले कहा जाता था कि ये जो 5G रेशन है इसी से हमको बिजली का जटका लग रहा है बट 5G रेशन होता है इलेक्टोमेलेक्टिव वेवस का और इलेक्टोमेलेक्टिव वेवस जो होती है करंट जनरेट नहीं करती हैं हाले कि मैं मानता हूँ कि तो 5G जो आपका radiation होता है ये heating effect दिखाता है हमारी body के tissues को गर्म करता है बट इतना गर्म भी नहीं करता कि हमारी body current को generate कर सके और हमारी body के अंदर electron proton का जो combination वो बिगड़ जाए तो 5G radiation इसके लिए जरूरी नहीं है कि 5G radiation से हमको current लगे 5G radiation से हमको current नहीं लग रहा है और हाँ इसके लावा एक अबवा ये भी फैली होई है कि oxygen के जो molecules है उनकी जो कमी हो रही है atmosphere के अंदर वो 5G की वज़ाए से हो रही है जबकि 5G में use किया जाने वाला electromagnetic waves या radio frequency का इससे कोई भी connection नहीं है ये तो radio frequency होती जिसके ओपर किसी भी चीज़ का कोई effect नहीं पड़ता है और बहुत से देशों में इस 5G बलकि 6G का भी use किया जा रहा है जबकि 5G radiation का use को केवल महराश्ट जैसे कुछ छेतरों में किया गया था यहाँ UP किया और साइडों में इसका use भी नहीं किया गया है और इसका सिर्फ एक और एक ही reason है वो है coronavirus जो अपनी form चेंज कर लेता है जैसे कि हम बार बार अपनी form चेंज कर लेते हैं वैसे ही coronavirus अपनी form चेंज करकी हमारी lungs पे attack करता है जिससे हमें oxygen की दिक्कत हो जाती है बहुत सी अववाइं पहले उ अववाएं यह सारा का सारा होता है electrostatic charge जाड़ों में आपने देखा होगा रेशमीन कपलों में चिंगारी निकलती है वहाँ भी आपको current लगता है तो सब क्या है आपका यह electrostatic charge है इसका 5D radiation से कोई भी मतलब नहीं है क्योंकि 5D radiation electromagnetic waves है जबकि electrostatic charge कैसे बनता है यह मैं WhatsApp पे जो यह अववाएं आ रहे हैं आपके मन के अंदर सिर्फ और सिर्फ डर पैदा कर रहे हैं जिससे लोग Corona से कम और इसकी डर की वेह से बहुत जादा मर रहे हैं तो अपने आपको इस डर से स्वच्छित रखें और अपने आपको इस डर से ऐसी अववाओं से दूर बन अववाएं